जो केवल रेप है तो उसमें 10 साल तक की सजा है। लेकिन अगर यही रेप 16 साल के बच्ची के साथ किया जा रहा है तो उसमें 20 साल तक की सजा है और आजीवन कारावास हो सकता है।
नमस्कार, India News में आपका स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। इस वक्त देश में महिलाओं के प्रति हो रहे अपराध एक बहुत बड़ा विषय बना हुआ है। कलकत्ता में जो रेजिडेंट डॉक्टर के साथ हुआ वो बहुत ही भयानक घटना थी। नए सीन में नए कानूनों के तहत क्या प्रोविज़न है महिलाओं के प्रति अपराधों के, उस विषय पर हम बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं Lead India के फाउंडर और सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट सुभाष सिंह। नमस्कार सर, आपका बहुत बहुत स्वागत।
नमस्कार, जी नमस्कार
सर। चारों तरफ हाहाकार सा मचा हुआ दिखाई दे रहा है इस वक्त, जैसे कोलकाता में एक डॉक्टर के साथ हुआ, तो किस तरह से ये भयानक घटना होती है। पुराने भी केसेस हो चुके हैं, उसके बावजूद भी क्या लोगों में कानून का डर नहीं है? नया कानून इस पर कुछ विशेष कुछ कहता है क्या?
देखिए, मैं कानून के बारे में ज़रूर बात करूंगा और पहले कानून ही बताता हूं, उसके बाद से मेरे भी कुछ विचार हैं, मैं ज़रूर आपसे शेयर करूंगा।
जरूर।
सबसे पहली बात तो ये है कि जो ये घटना घटी है वो पूरे समाज को, देश को झकझोर देने वाला है। अस्पताल के अंदर एक lady doctor 31 इयर्स की जो अस्पताल में है, ऑन ड्यूटी है, और उसके साथ में रात को 3 बजे कोई व्यक्ति आता है जो पुलिस का एक तरीके से वो सिविल वॉलेंटियर है, वो आता है और रेप, ब्रूटली रेप करता है और हत्या करके चला जाता है और जाने के बाद से आराम से सोता है।
सिविल वॉलंटियर
फोन को खंगाला जाता है तो फोन में जो है पॉर्न वीडियो भरा हुआ है, हिंसक पॉर्न वीडियो भरा हुआ है। तो ये बताता है कि हमारा समाज जो है ये एक एक बहुत व्यापक चर्चा की बात है कि हमारा समाज भी कितना विभत्स।
समाज में तो ये सब कुछ हो रहा है, दिमाग क्रिमिनल माइंड होते जा रहे हैं, कुछ कुछ लोग ऐसे हैं।
हाँ,
तो कानून क्या कर रहा है, क्या कह रहा है इस पे कानून?
देखिए, जो एफआईआर रजिस्टर्ड हुआ है वो 103 और 64 में हुआ है एफआईआर रजिस्टर्ड। 103 जो कि मर्डर के लिए होता है और 64 जो होता है रेप के लिए होता है। मैं रेप को लेकर के जो नया कानून बना है भारतीय न्याय संहिता, उसमें बहुत बदलाव किया गया है और कोशिश तो सरकार ने यही किया है कि जो लोग भी ऐसे जघन्य अपराध करें उनको ना छोड़ा जाए। पहले आईपीसी में सेक्शन था 376, 376 की जगह पे आ गया 64। और अगर कोई व्यक्ति रेप करता है जो केवल रेप है तो उसमें 10 साल 10 साल तक की सजा है। लेकिन अगर यही रेप 16 साल के बच्ची के साथ किया जा रहा है तो उसमें 20 साल तक की सजा है और आजीवन कारावास हो सकती है। आजीवन कारावास मतलब जब तक आप जिंदा हो तब तक आपको जेल के अंदर रखा जा सकता है। और यही अगर 12 साल से कम उम्र के लड़की के साथ अगर आपने बच्ची के साथ कर दिया अगर बलात्कार, तो उसमें 20 साल की सजा, आजीवन कारावास और मृत्यु दंड भी दिया जा सकता है।
मतलब हम्म हम्म।
कठोर बनाया गया है, बट इस कठोरता के बावजूद भी ऐसे अपराध हो रहे हैं, तो ये एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा टेंशन और बहुत बड़ा जो है एक प्रश्न चिन्ह है।
इस केस में इस केस में ऐसा हुआ कि पुलिस ने जाते ही पहले ही बहुत ही बुरी कंडीशन थी।
हम्म हम्म हम्म
जो डॉक्टर थी उनके ऊपर एक भी वस्त्र नहीं था और उनकी हालात देखते ही पता चल रहा था कि वो उनके साथ कुछ गलत हुआ है।
हम्म हम्म।
उसके बावजूद भी पुलिस उनको आत्महत्या बताती है, पेरेंट को खबर करती है कि ये आपकी बेटी ने आत्महत्या कर ली। तो क्या पुलिस का इस तरह का रवैया क्रिमिनल्स के मन से ये डर खत्म कर रहा है?
बिल्कुल, बिल्कुल। देखिए तभी तो मैटर को स्टेट पुलिस से हटा करके सीबीआई को देना पड़ा।
हम्म।
तभी तो कोर्ट को कॉग्निजेंस लेना पड़ गया वहाँ के हाई कोर्ट को।
हम्म।
तो डेफिनेटली लोगों का विश्वास इसीलिए तो पुलिस और लोकल पॉलिटिशियंस से जो है उठता है, क्योंकि वो जो रिएक्शन उनका होता है उससे ये संदेह पैदा करता है कि निष्पक्ष जांच नहीं हो रही है।
हम्म। इस केस में तो बहुत ही अजीब अजीब सी चीज़ें हो रही हैं।
हम्म।
मतलब हैरानी है कि सब कुछ विविड है, स्पष्ट है, उसके बावजूद भी इसमें जांच कर रहे हैं तो सबूत नष्ट कर दिए गए। जैसे अभी भी घटना हुई कि वहाँ पे जो कॉन्फ्रेंस हॉल है उसी के अंदर ये सारा केस हुआ, उसको पुलिस ने सील नहीं किया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो क्या ऐसे में एक्शन पुलिस के खिलाफ नहीं होना चाहिए कि इसके ऊपर क्या कानून कहता है कि जो एविडेंस को नष्ट करने वाली बात है?
देखिए मैं बताता हूँ, कई बातें मीडिया रिपोर्ट्स पे भी आती हैं और चूँकि ये सेमिनार हॉल था हॉस्पिटल का और उसके अंदर ये अपराध हुआ है, और तो डेफिनेटली पुलिस को पूरे जो क्राइम सीन था उसको सीन सील करना था और क्राइम सीन को बिल्कुल सिक्योर करके रखना था।
हम्म। सील करना चाहिए। हम्म।
लेकिन पुलिस ने क्राइम सीन को सिक्योर नहीं किया है या किया है या नहीं किया, नोबडी नोज। बट उससे भी ज़्यादा एक बहुत ही भयानक चीज़ ये हो गई कि एक हुजूम पाँच सात हज़ार लोगों का वो बीते कुछ दिनों पहले वो रात को गए हैं, कल या परसों रात को गए हैं और जा कर के वहाँ पे बहुत तोड़ फोड़ और हंगामा किया है।
हम्म हम्म, कल रात में। हम्म। हम्म। हम्म।
समझ में नहीं आया कि वो किसके समर्थन में आए थे, रात को बारह बजे क्यों आए, क्या करने के लिए आए, किसके कहने पर आए, किसने जो है उनको प्रोत्साहित किया करने के लिए।
हम्म। हम्म।
तो इससे ये लगता है लॉ एंड ऑर्डर है कहाँ।
हम्म। हम्म।
अगर क्या पुलिस को मालूम नहीं था कि रात को 12 बजे इस संख्या में मॉब आने वाली है और वो मॉब आकर के क्राइम सीन को नष्ट करने वाली है?
हम्म।
तो ये समझ नहीं आ रहा है कि ये क्यों हुआ।
हम्म।
क्या ऐसा है कि स्टेट गवर्नमेंट अपनी छवि को बचाने के लिए ज़्यादा तत्पर है और और जो जो व्यक्ति, एक महिला जिसके साथ इस तरीके का जघन्य अपराध हुआ, उसकी चिंता नहीं है।
हम्म।
अब ये जांच के बाद पता चलेगा।
अभी अ, हाँ, लेकिन अब जांच होगी कैसे जब एक क्राइम सीन को नष्ट कर दिया गया?
हम्म।
तो अब सीबीआई के हाथ में क्या आपको लगता है अभी कुछ है?
हम्म। देखिए मैं मानता हूँ कि अगर पुलिस ने ठीक से काम किया हो किया होगा तो जैसे ही डेड बॉडी मिली होगी उसके बाद से एफएसएल जो फॉरेंसिक साइंस है, जो एफएसएल की टीम होती है, उन्होंने स्पर्म और बाकी सारी चीज़ों को जो है डेफिनेटली ठीक तरीके से जो है उसको सिक्योर करके रखा होगा और उससे भी बहुत डीएनए वगैरह का जो है टेस्ट हो सकता है, चूँकि ऐसा बताया जा रहा है और पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी आया है कि मरने से पहले जो डिजीज्ड के साथ में जिसकी हत्या हुई है उनके उनके बॉडी से स्पर्म रिकवर हुआ है, रेप की पुष्टि हुई है।
हम्म। हम्म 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 हम्म। हम्म तो
ये सब जांच का विषय है, जांच का विषय है। लेकिन एक सवाल और भी है, एक सवाल ये है कि देखिए जो ये तो ठीक है, मतलब कानून बने हुए हैं, लेकिन अगर कोई भी विमेन, कोई भी महिला, मैं समाज से भी कहना चाहता हूँ कि अगर आप अभी अभी तो सावन वगैरह चल रहा है, हमारे जितने भी फेस्टिवल्स होते हैं, हम दुर्गा जी को पूजा करते हैं, फिर लक्ष्मी जी की पूजा करते हैं और देवी, लड़कियों, महिलाओं की पूजा हमारे आ, हमारे त्योहारों में, हमारे पूजा में और हमारे संस्कारों में है।
हम्म हम्म हम्म
बावजूद इसके इस तरीके के अपराध होते हैं तो कहीं ना कहीं हमें देखना पड़ेगा कि हमारे आसपास हम कुछ इस तरीके के संस्कार तो नहीं दे रहे हैं जिसमें महिलाओं को दोयम दर्जे पे, उनके सम्मान को हम सेक्रीफाइस कर रहे हो, दोयम दर्जे पे कर रहे हो और मेल डोमिनेंस की तरफ ज़्यादा हम आगे बढ़ रहे हो, तो इस पे ज़रूर ध्यान देना चाहिए।
हम्म हम्म बढ़ रहे हैं। ये तो समाज के दायित्व है, ये तो है।
हम्म हम्म
इसके अलावा एक चीज़ और होती है, जब एक बच्ची के साथ या एक महिला के साथ रेप हो जाता है, ये तो बहुत हाई प्रोफाइल केस हो गया, पूरे देश में आंदोलन है, लेकिन अगर फिर भी कहीं किसी के साथ ऐसा हो तो उसके पास में क्या रेमेडी होती है?
हम्म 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 हम्म।
वो बच्ची या महिला कैसे अपने आप को जाके कहे कि उसके साथ ये सब कुछ हुआ?
क्यों नहीं कह सकते?
कहाँ, क्या मैं पूछना चाहती हूँ कि क्या वो ऑनलाइन एफआईआर कर सकते हैं?
जैसे ही आप हम्म हम्म बिल्कुल।
जीरो जीरो एफआईआर हो सकती है?
हम्म हम्म।
वो प्रोसीजर क्या होता है?
अगर किसी भी महिला के साथ में कुछ भी ऐसा हो रहा है, जैसे स्टॉकिंग, पीछे पीछे कोई आपको चेज करने की कोशिश कर रहा है, आपसे कोई फ़ोन मिलाता अश्लील बात करने की कोशिश कर रहा है, वो आपके न्यूड फोटोग्राफ्स चाहे आपने उसके साथ में खिंचवाए क्यों ना हो, सर्कुलेट करने की कोशिश करता है, या वो मैनिपुलेट करके कंप्यूटर से बदल करके आपके आपत्तिजनक फ़ोटो को सर्कुलेट करने की कोशिश कर रहा है, या अटेम्प्ट टू रेप कर रहा है या रेप कर रहा है, या आपके आपको ये प्रलोभन दे रहा है कि तुम मेरे साथ जो है अच्छा गुड टाइम स्पेंड करो, सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाओ, तुम्हें मैं प्रमोट कर दूंगा, या फिर वो ये कह रहा है कि भाई मैं तुमसे शादी करूंगा।
हम्म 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 हम्म
कुछ भी इस तरह का कोई क्राइम हो रहा है तो वो जहां भी चाहें जीरो एफआईआर लिखवा सकती हैं, नंबर वन।
हम्म हम्म
और जीरो एफआईआर लिखवाने के बाद से जहां ये क्राइम हुआ होगा उस नियरेस्ट पुलिस स्टेशन को, जहां अगर मान लीजिए कि क्राइम हुआ दिल्ली में और एफआईआर लिखवाना है कोलकाता में, तो कोलकाता में एफआईआर लिखवाएंगे, वो वो चौदह दिन के अंदर ट्रांसफर हो जाएगा और दिल्ली आ जाएगा।
हम्म। हम्म। ट्रांसफर करेंगे। हम्म।
विक्टिम को नहीं आना पड़ेगा, लड़की को आने की जरूरत नहीं है। तो पहली बात तो ये कि आवाज़ उठाना जरूरी है।
हम्म, मतलब
जैसे देखिए फेमस केस है, आसाराम बापू का केस है, तो लोगों ने एक ऐसा प्रभावशाली व्यक्ति जहां पे बड़े बड़े प्रभावशाली लोग भी जाके आ, सर झुका रहे हैं, जब कानून की बारी आई तो जेल में जब एक बार गए तो अभी सात दिन की पेरोल मिली है, है ना, बाहर नहीं आ पाए।
हम्म। सर झुका रहे थे। हम्म। हम्म हम्म, आज तक बाहर नहीं आ पाए हैं।
तो कहने का मतलब ये कि देखो पहला स्टेप तो आपको ही उठाना पड़ेगा।
हम्म।
मैं एक और विशेष जानकारी देना चाहता हूँ।
हम्म।
दिल्ली में एक अगर किसी महिला के साथ में पॉक्सो एक्ट लग जाए, मतलब छोटी बच्ची के साथ में बारह साल में, अठारह साल में, तो पॉक्सो एक्ट अगर लग जाता है, जैसे मान लीजिए कि सपोज घर में काम करने के लिए माँ के साथ में बेटी आ गई, छोटी बेटी आ गई और छोटी बेटी के साथ में रेप हो गया और पॉक्सो लग गया, तो सरकार की तरफ से पाँच लाख तक के पैसे, कई बार ये दस लाख तक भी जाता है, ताकि आप केस को विड्रॉ ना करो, आप अपने स्टेटमेंट्स चेंज ना करो, सरकार की तरफ से मदद किए जाते हैं।
हम्म। अठारह साल से कम उम्र के बच्ची। हम्म। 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 मुआवजा। हम्म। हम्म। अच्छा।
हाँ, तो ये मतलब ये लीगल एड की तरह दिया जाता है उनको, ताकि गरीब लोग जो भी हों वो हतोत्साहित ना हो, उन्हें ये ना लगे कि पैसे की वजह से अपने मुकदमे जो है ना छोड़ें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए जरूरी, और ये सभी स्टेट में होता होगा, मतलब ये पता करेंगे तो सभी जगह होता होगा।
हम्म।
तो इसलिए अगर आपके साथ में अपराध हो जाता है तो आपको केवल डिगना नहीं है, अगर आप मजबूती से खड़े रहोगे तो आपको न्याय मिलेगा, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपको अच्छा कोई अच्छे एडवोकेट से संपर्क करके और उनके माध्यम से अपने केस को प्रोसीड कीजिए।
हम्म।
और कई लोग हैं, कई लोग हैं जो बोनाफाइड केस करते हैं और बहुत अच्छे तरीके से जो आपके केसेस को जो है लेकर के जाते हैं।
हम्म। हम्म।
बस डर न, मतलब जिसमें गुड इंटेंशन से किया कि जिसमें पैसे वैसे नहीं लिए जाते हैं, है ना।
बोनाफाइड केस क्या होता है? हम्म। हम्म। वैसे तो एक फ्री से वो भी दी जाती है ना, गवर्नमेंट की तरफ से भी वकील होता है।
देखिए जब कभी भी कोई क्राइम होता है ना किसी के साथ में, तो उस केस को फाइट करने के लिए सरकारी वकील ही होते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन सरकारी वकीलों के पास में भी केसेस बहुत होते हैं, तो कुछ प्राइवेट एडवोकेट्स होते हैं जो उनको उस सपोर्ट करते हैं।
सपोर्ट करते हैं, कुछ एसोसिएशंस होते हैं।
एसोसिएशंस नहीं, प्राइवेट एडवोकेट। जैसे मान लीजिए कि किसी के साथ में कोई क्राइम हो गया, अब उस केस को फाइट करने की जिम्मेदारी सरकारी वकील की है, उसको डिफेंस प्राइवेट वकील करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो सरकारी वकील के साथ में प्राइवेट एडवोकेट इसलिए होते हैं ताकि वो सही तरीके से केस को परस्यू कर सकें और सही सपोर्ट के साथ में केस को जीता जा सके।
हम्म। हम्म। मतलब कुल मिलाकर किसी भी स्टेप पर डरना नहीं है, सामना करना है।
बिल्कुल, और बिल्कुल नहीं डरना है। और कोई भी अपराध हो, छोटा अपराध हो, जैसे अब देखिए एक व्यक्ति जिसने इस तरीके का जघन्य अपराध किया, कहीं तो उसको बल मिला होगा ना।
हम्म। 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 हाँ, हाँ, बिल्कुल।
हो सकता है उसके पहले एक या दो लोग चुप रह गए होंगे, उनके साथ उसने छेड़छाड़ किया।
हम्म।
कोई भी व्यक्ति सीधे ऐसे इतना बड़ा क्राइम नहीं करता, पहले किसी के साथ उसने छेड़छाड़ किया होगा।
हम्म।
पता चला है कि जो आरोपी है वो अपनी बहनों को, अपने माँ को मारा पीटता पीटा करता था।
उसकी चार पत्नियां हैं। हम्म। हम्म, हम्म। चार शादियां की हैं और उसमें से सबकी
अब ये तो आश्चर्यजनक बात है कि भाई ये तो अलाउड ही नहीं, तो चार शादियां कैसे हो गई?
एक एक करके। हम्म।
हाँ, कैसे हो गई?
हम्म।
और वो देखने वाली बात है।
हम्म।
बट समाज को भी बहुत सेंसिटिव होने की ज़रूरत है।
हाँ।
और महिला है, चाहे इस तरह की कितनी भी खबरें आ जाए, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल सही कहा आपने सर, बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है, कानून भी सख्त है और लीगल रेमेडीज़ भी हैं, जैसे सर ने भी बताया।
जी। हम्म।
अगर कोई भी इस तरह का केस हो तो अपनी आवाज़ ज़रूर उठाए। सर, आपने इस विषय पर इतने अच्छी बातें बताई, स्पष्ट किया कानून को, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी। Thank you so much madam, thank you so much, thank you so much, thank you so much.
Thank you so much sir, thank you. इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को Subscribe करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।